नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की ताजा अपडेट गुजरात से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर गुजरात के वडगाम से विधायक जिग्नेश मेवानी की गिरफ्तारी हो चुकी है। आपको बता दें कि बुधवार देर रात साढ़े ग्यारह बजे Police ने उन्हें गुजरात के पालनपुर के सर्किट हाउस से गिरफ्तार किया है और अब ट्रेन के रास्ते से Police आज उन्हें असम ले जा रही है। हालांकि इस बात को अभी तक स्पष्ट नहीं किया गया है कि उनकी गिरफ्तारी किस मामले में हुई है, ना ही Police ने इसका कारण बताया है और ना ही कोई एफआईआर कॉपी दिखाई है। सीधे सीधे जिग्नेश मेवानी की सर्किट हाउस से गिरफ्तारी हुई देर रात, जिसके बाद आज अब वो गुवाहाटी जा रहे हैं। दरअसल ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि गिरफ्तारी किस वजह से हुई है। Police ने भी अब तक एफआईआर की कॉपी नहीं दी है, ना ही गिरफ्तारी का कारण बताया है। फिलहाल जिग्नेश को पालनपुर थाने में रखा गया है। जिग्नेश को देर रात पालनपुर से सड़क के रास्ते अहमदाबाद लाया गया। आज उन्हें ट्रेन से गुवाहाटी ले जाया जाएगा। उन्होंने खुद अपनी गिरफ्तारी की जानकारी Twitter के जरिए दी है। हालांकि बाद में Police अधिकारियों ने उनके ट्वीट्स को भी रोक दिया है। गिरफ्तारी के बाद जिग्नेश मेवानी ने कहा है कि मेरे किसी ट्वीट के सिलसिले में मुझे गिरफ्तार किया गया है। हालांकि Police ने मुझे कोई सटीक जानकारी नहीं दी है। मेवानी का आगे कहना है कि मैं किसी झूठी शिकायत से नहीं डरता, मैं अपनी लड़ाई जारी रखूंगा। गौरतलब है कि जिग्नेश की गिरफ्तारी ऐसे समय में हुई है जब गुजरात में विधानसभा का चुनाव होना है। इसको लेकर प्रदेश की सियासी सरगर्मी भी बढ़ गई है। गुजरात Congress अध्यक्ष जगदीश ठाकोर ने अहमदाबाद एयरपोर्ट पर उनसे मुलाकात की। जिग्नेश से मिलने जगदीश ठाकोर के साथ गुजरात Congress के कई नेता भी मौजूद थे। इनमें Congress के वरिष्ठ नेता विधायक गयासुद्दीन शेख, इमरान खेड़ावाला, डॉक्टर सीजे चावड़ा, Congress नेता बिमल शाह, नगर अध्यक्ष नीरव बख्शी भी शामिल थे। दलित नेता और राजनीतिक दल राष्ट्रीय दलित अधिकार मंच के संयोजक जिग्नेश मेवानी ने 2017 के विधानसभा चुनाव में वडगाम से निर्दलीय चुनाव लड़ा था। उन्हें गुजरात के दलित नेता के तौर पर भी देखा जाता है। सितंबर 2021 में राहुल गांधी और जेएनयू के पूर्व छात्र संघ नेता कन्हैया कुमार के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने Congress को समर्थन दिया। वडगाम से Mla Jignesh Mevani की देर रात गिरफ्तारी हुई, जिसके बाद Police ने उन्हें रोड के रास्ते अहमदाबाद लेकर आई और अब आज वो ट्रेन के रास्ते गुवाहाटी जा रहे हैं। हालांकि ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि किस मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई है। जिग्नेश मेवानी के ट्वीट्स को भी Police के द्वारा रोक दिया गया है और जिग्नेश मेवानी का ये कहना है कि वो किसी झूठी शिकायत से नहीं डरते हैं, उनके साथ जो भी हो रहा है उसको लेकर वो लड़ाई लड़ेंगे। हालांकि उनकी तरफ से यह भी कहा गया है कि उनके किसी ट्वीट को लेकर ही ये गिरफ्तारी हुई है, कारण आगे चल के स्पष्ट किया जाएगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।